नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है दोस्तों अब आपके कुंडिले में बहुती बड़ा बदलाव दिखाई दे रहे हैं जे दोस्तों आपको बता दें कि अब आपके जूनकाल में काल कोटी योग का निर्मान हो चुका है जे दोस्तों और यह योग आपके जुनकाल में कई परकार के अकाश्मीक और चुमतकारिक बदलाव देने वाले हैं। दोस्तों आपको बता दें कि यह योग आपके लिए लाबकारी और लाइफ चेंजिंग शाबित होंगी। दोस्तों अब आपके जुनकाल में अगले 72 घंडों में आपके दुश्मनों के शौकिलार गुंजेगी। अब उनके जुनके नटबोल्ट डेली होने वाले हैं। आपको बता दें कि यह शुमें तराल में आपको बहुती शुबसमाचारों की प्राप्त होगी। गरों की यह शुमिति आपको कई बड़े शुपलताई देने वाले हैं। जिनसे दुनिया आपकी जल्वा देखेंगे। साथ दोस्तों आपको बतादी कि यह में आप से कोई गलती ना हो। इसलिए दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर अंच तक जरूर देखेंगा। क्यों दोस्तों इसे मोकें बार बार नहीं आते हैं। और इसे में आपके हांतों से हुई छोटी शी गलती भी आपको इन शभी लाप से वनचित रख सकते हैं। तो दोस्तों यशे में आपका दाइत होता है कि यश में थोड़ी से शावदानी आप जरूर रखें। जय शन्यदेव लिखेगा। गुरुजी का और भगवान शन्यदेव का स्षी दाशिरबात प्राप करेगा। तो दोस्तों जरूर लिखेगा। और यदि आप चैनल पर भी नए हैं। दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। शाथे बेल आइकन को प्रेश करके ओल पर्श लेट कर दें। तो आई दोस्तों वीडियो को प्राहर हम करते हैं। दोस्तों यश्र में प्रेसितियां अतियनुकुल है। कार यशानी से संपन होंगे। आपका दिक्तर ध्यान शोयंग के उपर ही केंद्रत रहेगा। अपने भावी लक्षों के प्रती, महनत, तता सुन्योदित धंग से कारी करने से काफी हद तक शफलता मिलेगी। गर में किसी नईदी की मेमानों के आने से भी कुछ नोवा वातारन बना रहेगा। इसको प्राण दोस्तों यश्र में अगर आपकी सावधनी को लेकर बात करें, तो दोस्तों यश्र में बहारी लोग के साथ मिलते जुलते आपको थोड़ी सावधनी बरतनी चाहिए। कुछ और पढ़ाई फर्ध्यान को केंदीरत रखें और इसको प्रांदोस्तों यह श्रमें आपके लिए जोसे महोंगे आपको बता दें आपको काम वक्त पर पूरा करने की कोशिद करने होंगी आचानक से नई कामों की जिम्मेदारी भी आपके उपर बनी रहने की वज़श्य आपके पूरे होने वाले हैं विचारों में शरलता और रेकलता आने के उज़श्य आपके दोवरा हुए शवी निरले उची थी शाबित होंगे और इसको प्रांदोस्तों यह श्रमें आपको बता दें कि दोस्तों पारिवरिक तर्था शमाजिक अस्तरफर आपका वच्च पुन जिमेदारें आएंगी पेशा आने के साथ-साथ वएकी भी इस्तिती बनी रहेगी प्रंतु आर्थिक दिती यश में शंतुलित रहेगी कुछ नई दिकी लोगों के साथ पारिवरिक गेट टुगेदर भी हो सकती है शाथी दोस्तों आर्थिक निवे शमादी बातों पर दोबारा विचार अवर्श करें दिन की शरुवात में ही कुछ तनाव की स्थिती रह चकती है बायों के शाथ मद्भेत की आशंका भी बन रही है ज्यदा दिखावे की प्रिवर्टी से बचें तथा अपने क्रोध पर यश मेर नियंतर रखें यह आपके यश में के रि यश में ध्यान हो शकता है इनमें आप ध्यान देश शकती है इसके साथि दोस्तों आपको बदा दें यह श में परिवार के कुछ व्यक्तियों की शाथ आपकी नराजगी भी बनी रहेगी फिर भी शमवात बनाई रखने की कोसिश करते रहें और इसको प्राहत दोसने यह आपके लिए दोस्तों आपको बदा दें कि आपकी विनमर और मदूर शभाव के वज़ेश लोगपिरिता आपकी बनी देगी कुछ पुराणे मदवेदों का भी निवारन यश में होशकता है बसरती आपको कोशिश करने होगी तो दोस्तों कोशिश जरूर करें शंतान शम में शपनों की दुनिया में नौ रहें इन से बाहर आएं और हकीकत को समझ कर कारें जहां दोस्तों यह आपके लिए बहतर साबित होंगी आपके कुछ निरले भी यह में गलत साबित हो सकते हैं इसका ध्यान रखें कुछ में आत्म मन्थन या पिर चिंतन वा पिर मनन करने क कोशच करें मन करने में शमय लगाएं यह आपके लिए यह में बहतर साबित होंगे और इसको प्रांद दोस्तों यह में आपकरी समय होगी आपको बता दें कि आपको अपनी अपेक्छा के नुशार्ट शबलता भी प्राप्त होगी लेकिन वक्त पर नो मिलने के वज़ेश मानसिक तकलिप का शामना भी आपको करना पर सकता है लेकिन अगर आप कोशच करेंगी तो शमन फिर शे बहतर होगी और इसको ब्रांद दोस्तों यह शमय आपकी लगन और हिम्मा द्वारा कोई अपरताशित लाप मिलने की शमहना बन रही है या फिर लाप मिलने वाली है तो दोस्तों कोशिच करते रहें प्रयास्त करते रहें कोई पुशनेती जमिन ज्यादा शमन्दी काली रुका हुआ है तो दोस्तों यह शमय उनका हल मिलने की उम्मीद है आपकी अपने काम के प्रती शमर्पन की भावना आपके लिए नए मार्ग के असमें खोलने वाली है कोई पुरानी नकात्मत बाते हावी होने से आपके अंदर आत्मा भल में कुछ कमिया शक्ती है आपको बता दें कि अपनी महत्पुन चीज़ों का ध्यान श्वेंग रखें किसे अन्य पर विश्वास करना आपके येश में हाने का रग रहेगा कोशिच करके अपने काम श्वेंगी निप्टाने का प्रयाश करें दोस्तों येश में आपके लिए बेहतर शाविद होगी तो बिल्कुल भी रग लापरवाही येश में ना करें और येश में आपके लिए समयोंगे आपको बदा दें कि सहत से समयद बातों में अधिक जगरुगता दिखाने के आप शक्ता होगी पुरानी बिमारी फिर शे तकलीब दे सकती है इसलिए दोस्तों अपने खान पान में बड़ा है पदलाव लाए ये आपके लिए बैतर हो आ लिए और इसको परांद दोस्तों येश में आपके केरेर को लेकर बात करें अर्थाद आपके वयशाय की तो दोस्तों येश में नई अनुबन आपको मिलने वाले हैं शमय का भरपूर्श रिप्योग करें येश में पब्लिक डिलिंस से सम्मधित कारियों पर अधिक ध् सब्सक्रादा और लाब कम की स्थिती भी रहस्ष रखती है अगर कोई नया काम आरम किया है तो परिशान होने के बजाए धेर और श्रेम बनाकर रखें धेरे धेरे परिश्ततियां अनुकूल हो जाएंगी किसी वरिश अनुभवी व्यक्ति की श्राफ पर आप आप आउश प्रती ज्यादा सजग रहें कोई गलती होने से इनको एरी वेटने की अश्रंका भी लग रही है बैतर होगा कि दूसरों पर अधिक विश्वास ना करें और अपने कारियों पर श्रेंगी ध्यान रखें इसको प्राम दूसरों यह अश्रों में आपके केरेर के लिए जो सम गड़बड़ी होने में दिक्कत आशकती है तो इसको प्राम दूसरों यह अगर आपकी लव लाइप को बात करें अर्थात आपके पारिवरिक जिवन की तो दोस्तों यह में घर का महौल सांती पून और खुश्णमा बना रहेगा पतियों पतने की बीच किसी मामोली से बा बनाने से सबीको खुशी महसुद होगी और यह में ज्यादा ना करें यह अपकी लव लाइप के लिए और प्रेयम के लिए बैधर शामिद होंगी और इसको प्रांदो से यह शमे आपके प्रेम शमदव के लिए आपके लव लाइप के लिए समय होगी आपको बदा दे पती पतने की बीच उधी समाजस बना रहेगा यूआ वर्ग वेर्द के प्रेम शम्मावने में शमे नश्ट ना करके अपने काम पर ध्यान दर दें ये आपके लिए बैतर होंगी और इसके प्रांद दोस्तों ये शमे अगर आपके स्वास को लेकर बात करें अर्थात आपकी सेहत की तो दोस्तों यह में शारिक और मांसिक दोनों तरह की ठकान हावी रह सकती है तो समय शमय पर आप अराम जरूर करें अराम लेना आपके लिए यह में अत्ती आवश्य होंगे तो इन पर जरूर ध्यान दे और इसके पराम यह में नजला जुखाम जिसी परिशानी भी रह सकती है शर्दी से अपना बचाव रखें तथा वहस्तित खान पान ले दोस्तों यह आपके श्वास के लिए यह में महत पुन शावद होंगे और दोस्तों अगर आप शाहदने को रखेंगे तो आपका श्वास ठीक होगा प्रतों शमे शमे पर महिलाओं को अपने श्वास का विसे ध्यान रखने की भी जर्द होंगी तो दोस्तों इन चीज़ों पर ध्यान दे ही आपके श्वास के लिए बैतर होंगी